Guys, this is Bhai Datwal. आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में। अगर आप वो बच्चे हो जो कि अपनी जर्नी शुरुआत कर रहा है फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर में और फोर्थ ईयर तक उसे अपनी एक अच्छी College Placement चाहिए, तो जनाब इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर रहे होंगे कि अगर हमें अपने फर्स्ट ईयर में वापस भेज दिया जाता तो हम अपने चार साल दोबारा कैसे निकालते। आज का 2020-21 का बच्चा किस प्रकार से अगले आठ सेमेस्टर अपने निकाले जिससे कि उसको शानदार पैकेज मिल रहा हो। ये स्पेसिफिकली सारे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स के लिए है, फ्यूचर सॉफ्टवेयर डेवलपर्स। अब चाहे आप कंप्यूटर साइंस के हो, चाहे आप सिविल इंजीनियरिंग के हो, हर बच्चा, जैसे कि अगर मैं आपको टेंथ में भेज दूं तो आप बताओगे कि भैया मुझे इस कोचिंग से नहीं, इस कोचिंग से पढ़ना चाहिए था, सेल्फ स्टडी पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए था, रिवीजन ज्यादा करने चाहिए थे, इलेवेंथ का मैं भूल रहा था, बोर्ड पे किस प्रकार से मैं पढ़ता। हम आपको बताएंगे कि क्या ब्लंडर्स आपको नहीं करने अगले चार साल के अंदर, क्या-क्या चीजें मस्ट आपको करनी है, कैसे अपना रेज्यूमे बनाना है, किस प्रकार से। अब चाहे आप यार टॉप टीयर वन वाले College वाले बच्चे हो या चाहे आप टीयर थ्री वाले College हो जिसको ऑफ कैंपस से तैयारी करनी है, OffCampus Placements के लिए हम कैसे पढ़ाई करें, इंटर्नशिप सेकंड ईयर में दें, थर्ड ईयर में दें, किस प्रकार से कर रहे होंगे हम, हर चीज लिंक्डइन पे प्रोफाइल कैसे बनानी है, हर एक इसके अंदर यार हम डिस्कस कर रहे होंगे। कब आपको ऐप डेवलपमेंट, कब वेब डेवलपमेंट, कब प्लेसमेंट, कब आपको College के प्रोजेक्ट के लिए पढ़ना है, एक डिटेल्ड वीडियो बनाया गया है। साथ में एक ऐसी फैकल्टी आपको बता रही होंगी जिन्होंने खुद Microsoft के अंदर जॉब ली है, दो इंटर्नशिप करी थी अपने College के दौरान Microsoft के अंदर, डीआरडीओ के अंदर, Google के साथ भी उन्होंने काम किया। तो चलिए जनाब शुरुआत करते हैं इस शानदार वीडियो का।
ये जो रोड मैप है ये बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के बनाया हुआ है। जो जो गलतियां मैंने अपने फर्स्ट ईयर में की या जो जो चीज़ें सही की अपने सेकेंड ईयर तक, थर्ड ईयर तक, फोर्थ ईयर तक, उन सबको एक्यूमुलेट करके ये रोड मैप तैयार किया गया है। एंड ये डेफिनेटली एक ऐसा प्रोसेस है जो अगर मैं वापस अपने फर्स्ट ईयर में चले जाऊँ तो ज़रूर फॉलो करूँगी फॉर प्लेसमेंट्स। तो अब एक ब्रीफ ओवरव्यू की बात कर लेते हैं कि इस पूरे रोड मैप के अंदर हम क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो कवर कर रहे होंगे। हम सबसे पहले बात कर रहे होंगे अपने फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर लैंग्वेज सीखने की, उसके बाद हमारे Data Structures and Algorithms को सीखने की। देन हम अपने फर्स्ट ईयर के विंटर वेकेशंस में क्या-क्या चीज़ें कर रहे होंगे। अपने सेकंड सेमेस्टर में जब हम जाएंगे तो कंपेटिटिव programming करें या हम डेवलपमेंट करें, और उसके बाद फर्स्ट ईयर की समर वेकेशंस के अंदर हम अपना प्रोजेक्ट बनाएं तो किस तरीके से बनाएं। थर्ड सेमेस्टर के अंदर अगर रेज्यूमे बिल्ड करना है तो उसको कैसे बिल्ड हम कर रहे होंगे। फोर्थ सेमेस्टर के अंदर क्या हमें internships की तरफ जाना चाहिए या क्या हमें जाना चाहिए ओपन सोर्स कॉन्ट्रीब्यूशंस की तरफ। एंड उसके साथ साथ अगर सेकेंड ईयर में हमने इंटर्नशिप जो है ग्रैब कर ली तो उसके साथ साथ हम क्या-क्या बाकी चीज़ें जो हैं वो प्रैक्टिस करें। एंड इसके बाद अपने थर्ड ईयर में हमें क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। एंड फाइनली फोर्थ ईयर में जब हम एज अ सीनियर बन गए हैं अपने College में, तब हमें स्पेसिफिकली टेक में क्या करना चाहिए।
तो इन सारी चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं हम अपने आज के रोड मैप में। तो शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट सेमेस्टर के साथ। फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर सबसे पहली चीज़ जो हम कर रहे होंगे वो सीख रहे होंगे एक लैंग्वेज। लैंग्वेज यानी एक programming language. अब जिस तरह हम यूजुअल लैंग्वेजेस यूज़ करते हैं, जैसे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, वैसे ही कंप्यूटर की अपनी लैंग्वेज है जैसे C++, जावा, पाइथन। अब मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगी या खुद को सजेस्ट करूंगी अगर मैं अपने फर्स्ट ईयर में वापस चले जाऊं कि मैं C++ के साथ शुरुआत करूं। अब C++ को यूज़ करने के कुछ बेनिफिट्स होते हैं जो आ जाते हैं। C++ के अंदर पॉइंटर्स जैसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो आप सीख रहे होते हैं। आप programming को कोर से शुरू कर रहे होते हैं तो बेसिक्स आप सीख रहे होते हैं पूरे के पूरे। उसके साथ साथ C++ को यूज़ करके अगर आप आगे कंपेटिटिव programming में जाएं तो कुछ कुछ बेनिफिट्स होते हैं, क्योंकि C++ is a fast language, तो उसमें आपका कंपेटिटिव programming करना आपके लिए बहुत ईजी रहेगा। इसीलिए अगर मैं वापस फर्स्ट ईयर में जाऊंगी तो मैं शुरुआत करूंगी C++ के साथ। C++ के अंदर मैं सीखूंगी basic syntax, data types, input output, साथ के साथ loops, functions, if else, switch statement, ये सारी की सारी चीज़ें जो कि basics of a language consider की जाती हैं। ये मैं एक दो महीने में सीखूंगी अपने फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर। एंड सीखूंगी कहाँ से? अपने फर्स्ट ईयर में अगर मैं वापस चले जाऊं तो मैं डेफिनेटली यूट्यूब को एज अ सोर्स कंसिडर करके सारी की सारी चीज़ें जो हैं सीख रही होंगी। मैं डिफरेंट चैनल्स एक्सप्लोर करूंगी जहां मुझे कोर्सेज मिल जाएं या वीडियोस मिल जाएं इन सब चीज़ों को सीखने के लिए। अब आगे डिस्कस करने से पहले कुछ कुछ गलतियां डिस्कस करते हैं जो मैंने अपने फर्स्ट ईयर में की थी या मैंने जब भी कोडिंग शुरू की तब की थी। इनमें से कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जो बहुत सारे कोडर्स जो हैं वो रिपीट करते हैं। अब हम इन्हें डिस्कस कर लें तो हम इन्हें रिपीट नहीं करेंगे। अब पहली गलती जो इनमें से आ जाती है वो ये होती है कि नोट्स बनाना। सिंस हम आईआईटी जेईई कल्चर से निकले हुए बच्चे हैं तो हमें आदत है हर चीज़ के नोट्स बनाने की। तो जब भी हम लैंग्वेज को बेसिक से शुरू कर रहे हैं हम बेसिक बेसिक सिंटैक्स के नोट्स बनाने लगते हैं, जो कि आगे जाके हमें रियलाइज होता है कि इतना हेल्पफुल नहीं है। अगर हम बेसिक चीज़ों के नोट्स बना रहे हैं तो उनको हम दोबारा इसलिए रेफर नहीं कर रहे होंगे, क्यों? क्योंकि हम बेसिक सिंटैक्स जो है बार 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 आगे जाकर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हुए इतनी बार यूज़ कर लेंगे कि हमें नोट्स को रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए वो चीज़ें हमें ऑटोमेटिकली याद हो रही होंगी। इसलिए नोट्स बनाना इतना बेनिफिशियल नहीं होता। उसके साथ साथ कोडिंग जो है वो एक बार शुरू कर दी तो बीच में उस प्रोसेस को रोकना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि एक बार बीच में आप दो तीन महीने कोड करते हैं, फिर तीन चार महीने का ब्रेक ले लेते हैं, फिर दोबारा कोड करते हैं। ये एक ऐसी गलती है जो बहुत सारे कोडर्स करते हैं। एंड इसका नुकसान ये होता है कि अगली बार जब आप शुरुआत करते हैं तो आपको शुरू से शुरू होना पड़ता है, यानी आपको बेसिक से सारा सिंटैक्स रिवाइज करना पड़ता है, सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, जो कि बहुत टायरसम हो जाता है एक प्रोग्रामर के लिए। तो इसीलिए एक बार आप शुरू कर रहे हैं तो उस पूरे प्रोसेस को आप पूरा का पूरा ख़त्म करिए। उसके साथ साथ एक और मिस्टेक जो कुछ कोडर्स कर देते हैं वो ये होती है कि आपके पास कोई पीयर ग्रुप नहीं होता। तो आप अपने फर्स्ट सेमेस्टर में, फर्स्ट ईयर में जैसे ही नए नए कॉलेज में जाते हैं, आप वैसे दोस्त ढूंढने की कोशिश करिए जिनका टारगेट भी एक प्लेसमेंट ग्रैब करना है या जो आपकी तरह ही कोडिंग कर रहे हैं, ताकि आपके पास एक सॉर्ट ऑफ मोराल बूस्टर रहेगा, आप क्वेश्चंस डिस्कस कर पाएंगे उनके साथ, आपने जो प्रैक्टिस की है उसको डिस्कस कर पाएंगे, कॉन्टेस्ट में साथ में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, तो वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है हमारे फर्स्ट ईयर के अंदर। एंड एक बार हमने लैंग्वेज सीख ली तो उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद अपने फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर ही हम Data Structures and Algorithms शुरू कर देंगे। अब Data Structures and Algorithms कैसे करें, इसमें सबसे पहले हम प्रैक्टिस करें basic Data Structures and Algorithms. Basic DSA में आ जाता है हमारे पास एरेज, उसके साथ साथ stacks, link list, queues, sorting algorithms आ जाती हैं हमारे पास। एंड फिर आते हैं हमारे एडवांस डीएसए जिसके अंदर आ जाते हैं ट्रीज, ग्राफ्स, हमारे सेगमेंट ट्रीज, ट्राइज, उसके साथ साथ ग्रीडी एल्गोरिदम्स, डायनेमिक programming जैसी एल्गोरिदम्स जिनको हम एडवांस डीएसए में प्रैक्टिस करेंगे। एंड डीएसए हमने एक बार कर लिया, उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद आ जाती है हमारी फर्स्ट विंटर वेकेशन, यानी फर्स्ट सेमेस्टर के बाद वाली छुट्टियां। एंड इन छुट्टियों में हम स्पेसिफिकली प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने चाहिए? वैसे आइडियली प्लेसमेंट के लिए आपका प्रैक्टिस होना चाहिए 600 क्वेश्चंस का, लेकिन सिंस हम अभी सिर्फ अपने फर्स्ट सेमेस्टर में ही थे और हमने डीएसए सीखते टाइम काफ़ी सारे क्वेश्चंस तो ऑलरेडी कर ही लिए होंगे, तो हमारा टारगेट होना चाहिए कि विंटर वेकेशंस के एंड तक हमने टोटल 300 से 400 क्वेश्चंस कर लिए हों। इनमें से काफ़ी सारे हम पहले ही कर चुके होंगे, काफ़ी सारे हम कवर करें अपनी विंटर वेकेशंस के अंदर। तो जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा हम कोडिंग में परफेक्शन की तरफ जा रहे होंगे। तो क्या होता है कि थ्योरी हमने एक बार पढ़ ली कोडिंग के अंदर, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना। क्यों? क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि एक टाइम बाउंड सिचुएशन के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कर पा रहे हैं, हम अपने जो Data Structures and Algorithm सीखे हैं उनको हम प्रॉब्लम्स के अंदर अप्लाई कर पा रहे हैं, इसीलिए हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। अब बात करते हैं कि क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस कैसे करें। तो 7 से 8 कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स आ जाते हैं जो बहुत अच्छे हैं क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के लिए। इनमें आ जाता है Geeks for Geeks, LeetCode, HackerRank, HackerEarth, CodeChef, Codeforces, उसके साथ साथ स्पॉज या इंटरव्यू बिट जैसे प्लेटफॉर्म्स होते हैं जिनकी अलग अलग स्पेशलिटीज है, जिनके हिसाब से हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। एंड एट मैक्स हमें दो प्लेटफॉर्म्स ही हैं जो एक्सप्लोर करने चाहिए क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के लिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुछ रेगुलर कॉन्टेस्ट चल रहे होते हैं, अलग-अलग क्राइटेरिया होते हैं अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स के, जिनको ध्यान में रख के हमें उन प्लेटफॉर्म्स को चूज करना चाहिए, उनमें क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने चाहिए। एंड हमें क्वेश्चंस इस तरीके से प्रैक्टिस करनी चाहिए कि हम शुरुआत करें ईजी लेवल क्वेश्चंस के साथ, देन हम मीडियम लेवल क्वेश्चंस पर शिफ्ट हों, देन हम हार्ड लेवल प्रॉब्लम्स जो हैं वो कर रहे हों सॉल्व।
उसके बाद क्वेश्चंस प्रैक्टिस जब हमने कर लिए तो अपने सेकंड सेमेस्टर के अंदर हम क्या करें, सेकंड सेमेस्टर के अंदर हम शुरुआत करें कंपेटिटिव programming की। कंपेटिटिव programming कहाँ से करें, कॉन्टेस्ट कहाँ दें, यही सात से आठ प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर आप कॉन्टेस्ट जाकर हैं उनमें रेगुलर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब रेगुलर कॉन्टेस्ट हम दें, रोज़ उनको दें, एटलीस्ट दो से तीन घंटे लगाएं कॉन्टेस्ट को देने में। उसके बाद एनालाइज करें कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स जो हैं हमसे सॉल्व हुई हैं, कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हम सॉल्व नहीं कर पाए। एंड ये जो प्रॉब्लम्स हम सॉल्व नहीं कर पाए इन्हीं को हम एनालाइज करेंगे, तभी हम अब सॉल्व कर पाएंगे। यानी जितने हमने आज क्वेश्चंस किए उससे ज़्यादा क्वेश्चंस हम कल कर पाएंगे, चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे, नए Algorithm सीखेंगे कंपेटिटिव कोडिंग के अंदर। एंड सेकेंड सेमेस्टर के अंदर कंपेटिटिव programming के अंदर हम साथ-साथ पैरेलली डेवलपमेंट कर रहे होंगे। डेवलपमेंट के अंदर भी क्या, हम या तो ऐप डेवलपमेंट की तरफ जा सकते हैं या वेब डेवलपमेंट की तरफ जा सकते हैं। ऐप डेवलपमेंट में हम एंड्रॉयड या आईओएस में से कोई एक चूज कर सकते हैं, फ्लटर, कॉटलिन जैसे फ्रेमवर्क्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं, या फिर हम एक्सप्लोर कर सकते हैं वेब डेवलपमेंट जिसमें H T M L and JavaScript तो हमें सीखनी ही सीखनी चाहिए। उसके साथ साथ हम back end frameworks Node JS या जैंगो जैसे फ्रेमवर्क्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। नोड जेएस जावास्क्रिप्ट को यूज़ करता है, जैंगो हमारा पाइथन को यूज़ करता है। एंड डेवलपमेंट के साथ साथ हमें सीखने चाहिए डेटाबेसेस जिसमें एसक्यूएल एंड मोंगोडीबी सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं, तो इनमें से कोई भी हम एक यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के लिए। अब पर्सनली अगर मैं वापस जाऊँ अपने सेकेंड सेमेस्टर में तो मैं डेवलपमेंट में सीखूंगी ऐप डेवलपमेंट। वैसे ओरिजिनली मैंने वेब से शुरुआत की थी, but now I realise app करने के बाद कि ऐप में मेरा थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो मैं शुरुआत ही ऐप डेवलपमेंट के साथ करूँगी जो कि मुझे हेल्प करेगा। तो एक बार हमने सेकेंड सेमेस्टर में कंपेटिटिव programming जो है वो कर ली रेगुलरली, एंड उसके साथ साथ पैरेलली हमने डेवलपमेंट जो है वो कर ली है। तो अपने फर्स्ट समर वेकेशन के अंदर हम क्या करें? फर्स्ट समर वेकेशन यानी वो वाला समर वेकेशन नहीं जो हमने ट्वेल्थ कंप्लीट कर ली, अब हमारा समर वेकेशन है एंड College बाद में शुरू होगा। फर्स्ट समर वेकेशन यानी College के फर्स्ट ईयर के बाद वाला समर वेकेशन। इस समर वेकेशन में हम बिल्ड कर रहे होंगे एक प्रोजेक्ट को। एंड प्रोजेक्ट किस तरीके से बिल्ड करें, जो भी हमने अभी डेवलपमेंट सीखी है उसको यूज़ करके हम एक प्रोजेक्ट बिल्ड करेंगे एंड ऐसा प्रोजेक्ट बिल्ड करेंगे जो एक रियल लाइफ प्रॉब्लम को सॉल्व करे। अब इसका एक एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मैं जब अपने College में थी तो हमारे पास एक ऑनलाइन वेबसाइट होती थी जिसमें हमारी अटेंडेंस जो है वो अपडेट होती थी। तो College के कुछ स्टूडेंट्स ने क्या किया, अपनी स्किल्स को यूज़ करके एक ऐप बनाई स्टूडेंट्स को हेल्प करने के लिए, ताकि वो अपनी अटेंडेंस जो है अब उस ऐप को डायरेक्टली ओपन करके देख सकें। तो उन्हें बार बार अपने क्रेडेंशियल्स जो हैं वेबसाइट पर डालने नहीं पड़े, ऐप को उन्होंने ईजिली यूज़ कर लिया। तो इस तरीके से उन्होंने एक्चुअली अपने कैंपस में एक रियल लाइफ प्रॉब्लम जो है उसको सॉल्व किया। तो वैसा ही हम कुछ रियल लाइफ प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए प्रोजेक्ट बिल्ड कर सकते हैं अपनी फर्स्ट समर वेकेशन के अंदर। अब एक बार हमारा जो फर्स्ट ईयर है वो खत्म हो गया, उसके बाद आ जाएंगे हम हमारे थर्ड सेमेस्टर में। थर्ड सेमेस्टर हमारा होने वाला है रेज्यूमे बिल्डिंग सेमेस्टर।
इस सेमेस्टर में हम अपना रेज्यूमे जो है वो बनाने वाले हैं। हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है how to build your resume पर, तो अगर आप वो एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब रेज्यूमे बनाने के लिए हमें कुछ कुछ की पॉइंट्स हैं जो दिमाग में रखने हैं। तो इन की पॉइंट्स में से सबसे पहला पॉइंट आ जाता है to build a strong competitive profile. अब स्ट्रॉन्ग कंपेटिटिव प्रोफाइल क्यों बिल्ड करें? सबसे पहला कि कंपनी का रिक्रूटर जब आपके रेज्यूमे को देखेगा तो प्रोफाइल को देखेगा तो वो जानेगा कि आपने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, बहुत सारे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया है, उसके साथ साथ आपकी एक अच्छी रैंक आती थी उन कॉन्टेस्ट में, तो आपको जो है वो प्रेफरेंस दी जाएगी कंपनी की तरफ से। एंड उसके साथ साथ ऑफ कैंपस internships या OffCampus Placements में क्या इंपॉर्टेंस है कंपेटिटिव प्रोफाइल की, वो ये इंपॉर्टेंस है कि जब भी आप किसी पर्सन के पास रेफरल के लिए जाएंगे तो वो आपकी प्रोफाइल को, वो आपके रेज्यूमे को प्रेफरेंस देगा। कैसे और रेफरल्स क्या होते हैं? रेफरल्स क्या होते हैं कि कंपनीज में फुल टाइम एम्प्लॉयज़ काम कर रहे होते हैं तो वो प्लेसमेंट या इंटर्नशिप के लिए कुछ कॉलेज के स्टूडेंट्स को रेफर कर देते हैं या वो वाउच करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए कि मैं इस इंसान को पर्सनली जानता हूँ, मैंने इन, इनके स्किल्स को एनालाइज किया है एंड इनके पास अप्रोप्रिएट स्किल्स हैं और ये हमारी कंपनी के कल्चर के अंदर फिट इन कर सकते हैं। तो इस हिसाब से जो भी फुल टाइम एम्प्लॉयज़ रेफर कर रहे होते हैं कैंडिडेट्स को, उन कैंडिडेट्स को OffCampus internships या प्लेसमेंट्स में हायर प्रीसीडेंस या हायर प्रेफरेंस मिलती है हायरिंग में। इसीलिए हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग कंपेटिटिव प्रोफाइल होनी चाहिए ताकि हमारे रेज्यूमे से पता चल सके कि हमारे पास बहुत सारे स्किल्स हैं। उसके साथ साथ रेज्यूमे में क्या डालें, हमारे पार्टिसिपेटेड कॉन्टेस्ट। अब कैसे कॉन्टेस्ट में हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं? कंपेटिटिव कोडिंग वाले कॉन्टेस्ट में तो हम कर ही सकते हैं, उसके साथ साथ Google code jam, Google kick start जैसे कॉन्टेस्ट होते हैं जो कंपनीज चलाती हैं, जिनमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अच्छी रैंक ला सकते हैं, उन रैंक्स को अपने रेज्यूमे में लिख सकते हैं। उसके साथ साथ आईसीपीसी जैसे कॉन्टेस्ट होते हैं जो स्पेसिफिकली कंपेटिटिव programming के लिए होते हैं, जिनमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं अपने कॉलेज की तरफ से एंड एक अच्छी रैंक जो है आप ला सकते हैं। उसके साथ साथ देयर आर प्राइजेस जो इन कॉन्टेस्ट में मिलते हैं, तो वो आप मेंशन कर सकते हैं अपने रेज्यूमे में। उसके साथ साथ रेज्यूमे में हम मेंशन करेंगे हमारे प्रोजेक्ट्स। तो डेवलपमेंट करते टाइम हमने जो जो प्रोजेक्ट्स बनाए वो हम मेंशन करेंगे। उसके साथ साथ जो हमने समर वेकेशन में एक रियल लाइफ प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए यूनिक प्रोजेक्ट बनाया होगा वो हम मेंशन करेंगे। एंड बाद में बात करते हैं जीपीए की। तो GPA is one of the most important things in your resume. हमें बार बार कभी कभी फर्स्ट ईयर में कुछ कुछ सीनियर्स बता देते हैं कि जीपीए की इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है, but that is not a very good advice. हमारी जीपीए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे प्लेसमेंट्स एंड internships के लिए। क्यों? क्योंकि अगर सेम स्किल वाले कैंडिडेट्स आते हैं तो ऑब्वियसली कंपनी जो है एक कट ऑफ लगाती है जीपीए का, एंड उसके साथ साथ अगर सिमिलर लेवल ऑफ स्किल्स हैं तो एक हायर प्रेफरेंस मिलेगी उस कैंडिडेट को जिसकी जीपीए हाई है। तो हमें हमारी जीपीए अच्छी मेंटेन करनी है। तो मेरी जो करंट जीपीए है दैट इज़ लगभग नाइन, तो मैं तो अपने फर्स्ट ईयर से वही मेंटेन करूंगी। बाकी what is a good GPA?
I would suggest कि आप आठ से ऊपर जीपीए रखिए तो आप कम्प्लीटली सेफ एनवायरनमेंट में हैं एंड वो एक आपकी आइडियल जीपीए है जिसके बाद uh, कोई भी कंपनी शायद ही आपको राउंड uh, से बाहर करे। तो that is a good GPA to maintain in your college. अब रेज्यूमे बिल्डिंग के बाद बात करें तो फोर्थ सेमेस्टर में हम क्या करेंगे? फोर्थ सेमेस्टर के अंदर या तो हम सेकेंड ईयर में internships ग्रैब करने की कोशिश कर सकते हैं या फिर हम बात कर सकते हैं ओपन सोर्स कॉन्ट्रीब्यूशन की। तो ये दो पैरेलल पाथ्स हैं जो लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं अपने फोर्थ सेमेस्टर में। मेरी पर्सनल बायस है सेकेंड ईयर इंटर्नशिप की तरफ, क्योंकि मैंने खुद Microsoft में अपने सेकेंड ईयर के एंड में इंटर्नशिप की थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि इंटर्नशिप का जो एक्सपीरियंस है वो इररिप्लेसेबल है, उसको कुछ रिप्लेस नहीं कर सकता, क्योंकि जो एक्सपोजर आपको मिलता है एक बड़ी एमएनसी में काम करने का, जो एक्सपोजर मिलता है प्रोजेक्ट्स पर किस हिसाब से काम करते हैं या एम्प्लॉयज़ कैसे रहते हैं, वहाँ के कल्चर क्या होता है कंपनीज में, या टेक की दुनिया में आप एक्सप्लोर क्या क्या कर सकते हैं, वो एक्सपोजर के not be replaced. इसीलिए मेरा पर्सनल प्रेफरेंस ये रहेगा कि अगर मैं वापस जाऊँ तो मैं अपने सेकेंड ईयर में एक इंटर्नशिप ग्रैब करने की जो अपॉर्चुनिटी है उसको कभी ना छोड़ूं। तो सेकेंड ईयर internships की बात करें तो Google, Microsoft, सैमसंग, फेसबुक जैसी कंपनीज हैं जो सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स को internships ऑफर करती हैं। हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि अपने सेकेंड ईयर में जाकर आप कैसे एक इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, so you can check that out अगर आपको लगे तो। एंड उसके साथ साथ इन कंपनीज के साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, आप स्टार्टअप्स में भी internships के लिए अप्लाई कर सकते हैं ताकि आपको सिमिलर एक्सपोजर मिले, if not greater exposure, क्योंकि स्टार्टअप्स में काम करने का बेनिफिट ये रहता है कि आप चीज़ों पर स्क्रैच से काम कर रहे हैं, इसलिए आप बहुत सारी डोमेन्स जो हैं वो एक्सप्लोर कर पाते हैं कंपनी में काम करने की। उसके साथ साथ पैरेलली स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, गिटहब जैसे प्लेटफॉर्म्स पर जाके प्रोजेक्ट्स चूज कर सकते हैं, अपने जो स्किल्स सीखी हैं उनके हिसाब से वहां पर जाकर प्रोजेक्ट्स को बिल्ड करने में हेल्प कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं कि कम्युनिटी में कम्युनिकेशन किस तरीके से होता है या डॉक्यूमेंटेशन कैसे होती है प्रोजेक्ट्स की, वो सब चीज़ें। एंड आप उसके बाद प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हैं अपने फोर्थ सेमेस्टर में, जैसे Google समर ऑफ कोड हो गया या फेलोशिप्स हो गई जैसे एम एल एच फेलोशिप। उसके साथ साथ आउटरीची और आर जी सॉक जैसे कुछ प्रोग्राम्स हैं, इनमें से कुछ प्रोग्राम्स में एक छोटा सा अमाउंट होता है जो आपको मिल रहा होता है, तो एज अ स्टूडेंट वो आपको काफ़ी अच्छा लग सकता है अगर आप ओपन सोर्स में कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो these are two parallel paths जिनकी तरफ आप जा सकते हैं फोर्थ सेमेस्टर में। उसके बाद जब आप अपने सेकेंड ईयर के समर वेकेशंस में आ गए, मतलब आपने एक इंटर्नशिप ग्रैब कर ली है, तो do not just do an internship. हमें क्या करना है, हमें सिर्फ एक इंटर्नशिप नहीं करनी, अपनी इंटर्नशिप के साथ साथ हमें ये कुछ चीज़ें हैं जो फॉलो करनी है, जो प्रैक्टिस करनी है। क्यों?
क्योंकि इंटर्नशिप का काम तो हमें अच्छे से करना ही है ताकि हमें या तो प्री प्लेसमेंट ऑफर यानी पीपीओ मिले या फिर हमें रिटर्न इंटर्नशिप का ऑफर मिले। लेकिन उसके साथ साथ हमें कुछ पैरेलल चीज़ें करनी पड़ती हैं। इन पैरेलल चीज़ों को करने का फ़ायदा क्या होगा? अगर मान लीजिए आपको एक बेटर कंपनी में जाना है या जो कंपनी आप करंटली जिसमें इंटर्नशिप कर रहे हैं वो आपको इतनी अच्छी नहीं लग रही, तो आपके लिए शिफ्ट करना बहुत आसान हो जाएगा। थर्ड ईयर में internships on campus off campus grab करना बहुत आसान हो जाएगा ये सारी चीज़ें करके। तो इंटर्नशिप के साथ साथ आप क्या करें, आप प्रैक्टिस करें अपनी data structures and algorithms and उसके साथ साथ कंपेटिटिव programming के कॉन्टेस्ट ज़रूर करें ताकि आपको टाइम बाउंड में प्रॉब्लम सॉल्व करने की आदत हो। उसके साथ साथ थियोरी कॉन्सेप्ट्स को आप पढ़ें, जैसे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम्स हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम्स हो गया, कंप्यूटर नेटवर्क्स, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज इंटरव्यू राउंड्स में इन थियोरी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछती हैं आपसे। उसके साथ साथ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming भी है जो आप पढ़ेंगे एंड साथ के साथ अपने रेज्यूमे को है अपडेट करके रखें ताकि आप ऑफ कैंपस ऑन कैंपस जब अप्लाई करें इस इंटर्नशिप के बाद अपने थर्ड ईयर में तो आपको हेल्प रहे, आप अपना रेज्यूमे अपडेट करने में टाइम वहां पर ना लगा रहे हो। तो अपनी इंटर्नशिप के साथ साथ ये सारी चीज़ें हमें करते रहना है। एंड थर्ड ईयर के अंदर जो हमारा फोकस होना चाहिए वो होना चाहिए टुवर्ड्स ग्रैबिंग एन इंटर्नशिप। मतलब थर्ड ईयर में हमारे पास अपने थर्ड ईयर के एंड के लिए एक इंटर्नशिप जो है हमें ग्रैब करनी है, या तो ऑन कैंपस या ऑफ कैंपस, उन तरीकों से जो हमने अभी डिस्कस किए। अब एक बार आपने इंटर्नशिप ग्रैब कर ली अपने थर्ड ईयर में, तो उसके बाद क्या करें? उसके बाद हमारा टाइम आ जाता है चीज़ों को एक्सप्लोर करने का। हम डिफरेंट डोमेन्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं टेक में। क्या क्या डोमेन्स? जैसे ओपन सोर्स हो गया, पाइथन सीख के हम मशीन लर्निंग या एआई की तरफ जा सकते हैं, रोबोटिक्स या आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी चीज़ें हम सीख सकते हैं। उसके साथ साथ हम कुछ बच्चे रिसर्च में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं तो रिसर्च आर्टिकल्स, रिसर्च पेपर्स वो लिख सकते हैं अपने कॉलेज के फैकल्टीज़ के साथ, या कुछ कुछ बहुत अच्छे कॉलेजेस हैं जिनके पास एस्टैब्लिश्ड अच्छे डिपार्टमेंट्स हैं रिसर्च के लिए, जैसे हमारे आई आई टीज़ हो गए, ट्रिपल आई टीज़ हो गए, आई I S C हो गया, या ऑर्गेनाइजेशंस हो गई जैसे डी आर डी ओ, जिनके अंदर रिसर्च का बहुत अच्छा बेस है, तो आप यहाँ जाकर रिसर्च को एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो और भी बहुत सारी पैरेलल पाइपलाइंस हैं जो आप शुरुआत कर सकते हैं और पैरेलली बहुत सारी टेक्नोलॉजीज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब थर्ड ईयर के बाद जब हम फोर्थ ईयर में आ जाते हैं, हमारे कॉलेज का फाइनल ईयर, तो हमारा फोकस होना चाहिए प्लेसमेंट ग्रैब करना। पर जो हमने प्रोसेस फॉलो किया होगा अभी तक, या तो हमारे पास पीपीओ होगा या फिर हम बहुत आसानी से अपने पहले वाले प्रोसेस की हेल्प से एक प्लेसमेंट को ग्रैब कर पा रहे होंगे। तो हमारे प्लेसमेंट सीजन्स भी इंटर्नशिप्स की तरह ही हो रहे होते हैं, बस फ़र्क क्या होता है, इंटर्नशिप्स में हमारे जो राउंड्स लेते हैं कंपनीज वो दो से तीन राउंड्स लेते हैं, जबकि प्लेसमेंट के अंदर राउंड्स पाँच से छः हो जाते हैं, प्लेसमेंट प्रोसेस थोड़ा सा लंबा हो जाता है। उसके साथ साथ जो क्वेश्चंस होते हैं, इंटरव्यू राउंड्स होते हैं, वो थोड़े से डिफिकल्ट हो जाते हैं, बट लेवल वाइज प्रोसेस जो है वो बस थोड़ा सा ही बढ़ता है, बाकी प्रोसेस जो रहता है इंटर्नशिप ग्रैब करने का that is very similar to placement grab करने का प्रोसेस। तो एक बार फोर्थ ईयर में हमने अपने वही डिस्कस प्रोसेस के साथ अपनी प्लेसमेंट ग्रैब कर ली होगी, तो फोर्थ ईयर के अंदर क्या करें, फोर्थ ईयर के अंदर हमें फाइंड करनी है हमारी नीश। नीश मतलब हमारी स्पेशलिटी, वो चीज़ जिसमें हम बेस्ट हो सकें। ये क्यों करना है हमें? क्योंकि हमने टेक को बहुत सारा एक्सप्लोर तो कर ही लिया है, अब हमें समझ आ गया होगा कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके अंदर हम बहुत अच्छे हैं, तो अपने फोर्थ ईयर के अंदर हम उस चीज़ को पॉलिश कर सकते हैं और प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, फ्रीलांसिंग शुरू कर सकते हैं उस एक स्पेसिफिक स्किल में। ये आपको आगे भी हेल्प कर रहा होगा। कैसे? अगर आप आगे जाके कंपनी में काम करते हैं, आपको आपकी प्रोफाइल अच्छी नहीं लग रही और आप कंपनी शिफ्ट करना चाहते हैं, तो उस टाइम पे आपकी नीश जो है, जिस चीज़ में आपकी बहुत अच्छी स्किल्स हैं, वो आपको हेल्प कर रही होगी जॉब स्विच करने में। उसके साथ साथ आप फ्रीलांसिंग भी शुरू कर सकते हैं या कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी इसी स्किल के बेसिस पे। तो इस तरह हमने अपना पूरा रोड मैप जो है वो डिस्कस कर लिया है कि कैसे अपने फोर्थ ईयर के एंड तक हमारे पास एक बहुत अच्छी प्लेसमेंट हो एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर या एज अ डेवलपर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.